क्रिस्मस के अवसर पर मैं आपको कुछ कहना चाहता हूँ संद फ्रांसिस एक सितंबर के रात में जब वो समय बिता रहे थे गुफा में वो एक पहाड़ी इलाका था और उदर एक छोटा सा गाउं था उस गाउं का नाम ग्रेसियो था उन्होंने सोचा कि उन लोगों के साथ क्रिस्मस बनाए और उन लोगों को मदद करे उन्होंने पिता से अनुमदी ली और संद फ्रांसिस ने उन लोगों के साथ एक क्रिस्मस का छोटा सा एक खेल खेला उस दिन संद फ्रांसिस ने उन लोगों से कहा कि तुम सब तुमारे जानवरों को गुफा में लेकर आने को और उस रात को संद फ्रांसिस एक सुस्वमाचार सुनाया उन लोगों को और वो प्रेम से बर गए और उन्होंने एक सपना देखा कि संद फ्रांसिस नीचे आ रहे थे और उन्होंने चरनी में हुए एशु मसी को उठा कर हातों में रखा और वो लोग उन एशु को देख कर वो असली और जिंदा लगा उस दिन रात वो खुशी से बर गए थे और उनको गर जाने के लिए कोई प्रकाश का कोई चीज नहीं चीजिए था क्योंकि वो उनके मन उनका घृदे में प्रकाश से बर गए थे जैसे हमने संद फ्रांसिस को देखा कि वो अपने घृदे में एक छोटा सा गर बनाया झाल झाल झाल